Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। ये देखिए, इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, cardigan, कोटी, लेडीज़ स्वेटर, गर्ल्स स्वेटर, बच्चों के all project, cap, blanket, frock आदि में बनके देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आया है। ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का बैक साइड है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अब देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो फ्रंट साइड से पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है। अब नेक्स्ट हमें चार फंदे सीधे बुनने, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बुन लेंगे। धागा अपनी साइड करेंगे और चार फंदे उल्टे बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार। ये देखिए, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, चार फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेंगे। हमारे प्रोजेक्ट में जितने भी फंदे होंगे हमने सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए फ्रंट साइड से अपनी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेनी है। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की सेकंड रो, पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो चार फंदे उल्टे आए हैं तो देखिए इनमें से एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो चार फंदे सीधे हैं, ये देखिए ये बैक साइड से हमारे चार फंदे उल्टे आ जाएंगे।
धागा पीछे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए चार फंदे उल्टे हैं, इनमें से एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे आ जाएंगे। सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे। बैक साइड से अपनी सेकंड रो कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, चार फंदे सीधे, चार फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे। थर्ड रो को हमने फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। चार फंदे फिर सीधे आ जाएंगे, चार फंदे उल्टे। सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे। फ्रंट साइड से अपनी थर्ड रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। नेक्स्ट देखिए चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे। देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो चार फंदे उल्टे आए हैं उनमें से देखिए एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो सीधे फंदे हैं उनमें से देखिए चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो को भी हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। चार फंदे सीधे बुनने हैं, चार फंदे उल्टे बुन लेने हैं, चार फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सिक्स रो, सिक्स रो को हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। धागा पीछे, फ्रंट साइड की तरफ से जो चार फंदे उल्टे हैं इनमें से एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो चार फंदे सीधे हैं बैक साइड से ये चार फंदे उल्टे आ जाएंगे।
धागा पीछे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए जो ये सीधे फंदों का पैटर्न है ये उल्टे फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, जो उल्टे फंदों का पैटर्न है वो सीधे फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे रिपीट एंड शिफ्ट की एक रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड। अब देखिए इन चार सीधे फंदों के ऊपर हमारे चार उल्टे फंदे आ जाएंगे। तो देखिए ये हमारा पैटर्न रिपीट के साथ साथ शिफ्ट होने लग गया। ये देखिए चार फंदे उल्टे, ये वाला पैटर्न यहाँ पे शिफ्ट हो गया, धागा पीछे। अब देखिए ये जो चार उल्टे फंदे हैं यहाँ पे हमें चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे। तो देखिए ये वाले सीधे फंदों का पैटर्न हमारा यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट एंड शिफ्ट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.